हलो फ्रेंट्स आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ शिवमकुमार और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल जीवकी की खान तो में आप सभी स्वागत है तौझ आज की स्क्लास में में डिसक्रस करने वाले हैं आपके साथ में आपके एक्जाम के लिए वर्ल्ड जियोग्राफ यह निकि विश्व भूगोल से संबंधित कुछ बहुत ही मातपून प्रश्ण तो आज की इस क्लास में आपके लिए विश्व भूगोल से संबंधित क्वेस्टन को डिसकस करेंगे तो अच्छा करेंगे फ्रेंट जो क्लास है आप सब लोग इसको सपोर्ट करेंगे शेयर करेंगे और अपने क्लास में maximum students को live लेकर के भी आएंगे चली फ्रेंट शुरू करते हैं आज की क्लास को और देखते हैं अज का पहला question अगर आपको class अच्छी लगे पसंद आए तो लाइक कीजेगा बट इससे पहले friends आप सब लोग अपने class को एक बार share जरूर कर दें ओके चली friends शुरूर करते हैं आज की class को और देखते हैं आज का पहला question प्लीज friends आप सब लोग अपने class को एक बार share कर दीजेए तो आपका पहला प्रशन है कि निम्रिखित में से कौन सी नदी सागर में सरवाथिक जल की मात्रा का निर्वाहन करती है बताईए आपके options दिये गये हैं नील अमेजन मिसिस पी मिसौरी यह टेम्स कमेंट करें चलिए तो अगर हम बात करें आपके इस question के answer की तो जिनका भी answer option नमबर बी आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है तो अमेजन नदी जो है सागर में सबसे अधिक जल की मात्रा का निर्वान करती है इसके लाएज जो अमेजन नदी है पेरू में रियू मौन्तारो नामक स्थान से निकलती है आपको याद रखना है अगर बात करें अमेजन नदी की लंबाई की तो 6992 किलोमेटर इसकी 992 ठीक है 6992 किलोमेटर की लंबाई है और इसका जो जल प्रवात अंत्रा लगभग 70,50,000 वर क्लोमेटर के छेतर में फैला हुआ है clear तो ऐसे में जिनका भी अंसर option number B आ रहे हैं बिल्कुल सही हुततर है उनका चलिए देखते हैं इस class का friends हम फटा-फट से अगला question सारे questions आपको हम कुश्च करेंगे detail में पढ़ाने की बस आप लोग अपने class को support करिएगा कौन सी परवत श्रंखला यूरोप में इस्थित नहीं है बताइए इस question का रही अंसर हो जाएगा friends option number C CRE निवादा परवत श्रंखला clear तो CRE निवादा परवत श्रंखला ये यूरोप में इस्थित श्रंखला नहीं है clear तो ऐसे में जिनका भी अंसर option number हमारा C आ रहा है वह इस question के लिए बिल्कुल सही answer हो जाएगा सही उत्तर है चलिए हम देखते हैं इस class का अगला प्रश्न के निम्रिखित में से किस छेत्र को डोल्डरम पेटी कहा जाता है तो धुर्वी छेत्र उपोश्न कड़बंधी छेत्र समसीतोष्न छेत्र भूमध्रेखी छेत्र मताइए किन में से किस छेत्र को डोल्डरम हो जाएगा भूमत रेखी छेतर को डोल्डरम पेटी कहा जाता है तो अब को पता है भूमत रेखा प्रथवी को दो समान भागों में बाटती है याद कि अगला प्रशन के निवलिखित में से कौन सी फसल भूमत रेखी फसल नहीं है तो नारियल रबड आयल पाम या केला इन में से कौन सी फसल भूमत रेखी फसल नहीं है इस question का right answer option number D हमारा हो जाएगा answer केला ठीक है तो कौन सी फसल भूमत रेखी फसल नहीं तो केला है यह हमारी भूमत रेखी फसल नहीं है clear option D जिनका भी answer आ रहा है बिलकुल सही उत्तर है उनका ठीक है इस केला भूमत रेखी फसल होती कौन सी है तो रबड मिर्च नारियल कोको यह सब हमारी भूमत रेखी फसल होती है केला हमारा भूमत रेखी फसल नहीं है ओके चलिए हम देखते इस क्लास का अगला प्रश्ण अगला प्रश्ण कि भौतिक भूगोल और मानवी भूगोल का अध्यन किस में किया जाता है तो फ्रेंट्स भौतिक भूगोल और मानवी भूगोल का अध्यन किस में होता है आपकी options राजनीतिक भूगोल भूगर पशास्त्र जय भूगोल या anthropology बताइए इसके question correct answer हो जाएगा option number C, जयो भूगोल, ठीक है, तो भोतिक भूगोल और मानवी भूगोल का अध्यन जयो भूगोल में किया जाता है, clear, इसमें जिनका भी answer option number C आ रहे हैं, बिल्कुल सही होता है उनका, इसके अलब जयो भूगोल में किनिची चीजों का अध्यन होता है, ठीक है, इसके लिएको सिस्टम, इनके पैसे की तंत्रो, ओके, ये इनका अध्यन परड़ावन भूगोल में होता है, यहीं कि भूगोल में होता है, clear, याद रखिएगा, और मानो भूगोल, और मानवी यहीं भूगोल का अध्यन होता कि इसमें है, तो यह जयो भूगोल मे अगला प्रेशन दिया गया है, कि इस्थानिक संसलेशन निम्लिखित में से किस विशय में किया जाता है, तो इस्थानिक संसलेशन किस विशय में किया जाता है, आपके options हैं, इतिहाश, भूगोल, राजनीती या उप्रोब्त में से कोई नहीं, बताइए, कि इस्थानिक सं इस्थानिक संस्लेशन किसके बीच किया जाता है इसके आला वैग्यानिक तखनीक के द्वारा भौगोलिक विशिष्टता का अध्यन, इस्थानिक संस्लेशन का अध्यन यसे भी भौगोल के अंसर होते हैं, जियो ब्रॉफ्फी के अंत्रगत, ऐसे में अगर आप टेंड्स अ 37 CLASS का फ्रेंड्स फटा फट से एगला प्राश्ण की ग्रीणाीट निम लिखिट में से किसका उदाहरन है तो अंतरभेदी अगनेयं चत्तान बहिरभेदी अगनेयं चत्तान आवशादी चत्तान ये। रूपांব अंतर्गर तो ग्रे नाइट बताए फ्रेंट्स की ग्रे नाइट किसका उदाहरन है चलिए अगर हम बत करें इसके आंसर की तो ग्रे नाइट जो है अंतर भेदी अगने चटान का उदाहरन होती है इसके अलावा यह जो चटान होती है, दानेदार होती है, ठीक है, और इसका 20-60% जो भाग होता है, वो quards से बना होता है, किसे quards से बना होता है, quards, clear, जिनका भी आंसर इस question के लिए option number हमारा A आया हुआ है, वो इस question के लिए बिल्कुल सही answer है, चलिए, हम देखते हैं इस class का अगला question, अगला question है, कि प्रतिवी की गहराई में अंदर जाने पर दबाओ, प्रतिवी की गहराई में अंदर की तरफ जाते हैं हम, तो दबाओ क्या होता है, बढ़ता है, घटता है, समान रहता है, यह उप्रोक्त में से कोई नहीं, प्रतिवी की गहराई में अंदर जाने पर जो दवाव होता है वो क्या होता है इस question का रहत आंसर option number A हो जाएगा बढ़ता है प्रतवी की गहराई में अंदर जाने पर जो दवाव होता है ये बढ़ता है जिनका भी answer option number हमारा A आया हुआ है वो इस question के लिए बिल्कुल सही answer है ठीक है चलिए हम देखते हैं इस class का friends मेडिसीन रेखा को अन्य किस नाम से जाना जाता है तो मेडिसीन रेखा को अन्य किस नाम से जानते हैं पताई है गया लिए थिए 69 1 ट्री 75 1 ट्र को जो ठाप मैडिसेज रिखा के नाम से जानते हैं यह जो है भूम्त रेखा से 49 00 में इस्थित है क्लियर इसके अलवे कहां कहां से होकर कर गुजरती है यूरोप एशिया प्रशान महासागर उत्तरी महापरेरिका अट्लांटिक महासागर ठीक है इतनी जगहों से होकर गुजरती है ये तो आपसन नमबर सी हमारा इस प्रशन के लिए फ्रेंड्स बिल्कुल सही है है और प्रश्ण हम देखते हैं फटा फट से इस क्लास का आगला प्रश्ण को अगला प्रशन फ्रिंट्स की Old Fatful नामक गर्म पानी का जरना किस तेश में इस्तिध है तो कनाडा अमेरिका इस्पेंग ओल्ड फैथी। नाम गर्म पानी का जर्णा किस देश में इस्थे थे बताएए आसान प्रस्ट है old faithful नामक जो गर्म पानी का जर्णा ये अमेरिका में इस्थे थे अब old faithful है कि जर्णा है और गर्म पानी का जर्णा ये याद रखिएगा क्लियर जिसमें जिनका भी आंसर ऑप्सन नमबर भी आ रहा है वेरी गुड चलिए हम रेखते हैं इस क्लास का फ्रेंड्स फटा-फट से अगला क्वेस्चन अगला प्रशन तर्टी वन नमर ख्ट में से किंग का उप्सन है कि कौन सी चीजा पतरोम है प्रजोर मतर में पाई जाती है इंधन कि लकड़ी इमारती लकड़ी यह चारा रहा कि तर्टी वन किनग उप्सन है अजो हुआ सा जो कि आरा के ति ओप्सेन नमबर बी इंधन की लगड़ी ठीक है तो तो चकी बन किनुक्ता उथार में यह और लगड़ी का उत्तम साधन जिनका है unlike जुक्त scholarships में थीधित है इस प्रसका अगला को इस चाहर प्रेंड़ा कि उडिया नामक इस्थाना किसे महादूइप में इस्थित ए उस्ट्रिया एशियों को तरह अन्तार्टिका तो अनातोलिया नामक इस्थानन ग्होंड़ातान चौह किसंड़ातान थैंने इस भिता capaz इस question का राइट अंसर हो जाएगा हमारा option number B एशिया ठीक है अनातोलिया नामा किस्थान जो है एशिया में इस्थित है यह तुर्की के केंदरी भाग का हिस्था है ठीक है इसके दक्षण में तरुष परवत आता है याद रखेगा ठीक है अनातोलिया के दक्षण में तरुष सागर आता है उत्तर में काला सागर आता है पश्चिम में इजियन सागर आता है यह दखेगा पश्चिम में जो है इजियन सागर आता है ठीक है और पूर में माउंट अरारत इस्थित है यह याद रखेगा आप लोग तो इसमें जिनका भी आंसर इस question के लिए option number B आया अगला प्रशने आम तौर पर विश्वत रेखा के निकट इस्थित महादूइपों के पश्चिम में क्या पाया जाता है तो आम तौर पर विश्वत रेखा के निकट इस्थित महादूइपों के पश्चिम में क्या पाया जाता है आपके option से परवत, मरुष्थल, नदिया या जीलें बताइए चलिए तो आमतोर पर विश्वत रेखा के निकट इस्थित महादूइपों के पश्चिम में क्या पाया जाता है तो ये मरुस्थल पाया जाते हैं जिनका भी आंसर इस क्वेशन के लिए आप्सन नमबर भी आ रहा है वो बिल्कुल सही आंसर है तो ये मरुस्थल पाया जाते हैं इसके अलावा जो है मरुस्थल किन कारणों से बनते हैं कि मरुस्थल ही पाया जाते हैं तो वहाँ पर जो पश्चिमी शेतर में प्रवाहित होने वाली व्यापारिक हावाए होती है इन ही के करण मुरस्थल पह जाते हैं जिनका भी आंसर इस question में option number B आया हुआ है वो इस question के लिए friends बिल्कुल सही answer है clear? चलिए हम देखते हैं इस class का अगला प्रशन अगला प्रशन वो तरी गोलार्थ में शीत कालिन उतरायन किस तिथी को होता है आपके option सा 26 दिसंबर, 14 जनवरी, 21 दिसंबर या फिर 24 दिसंबर तो तरी गोलार्थ में शीत कालिन उतरायन किस तिथी को होता है बताईए इस question का right answer option number C हो जाएगा 21 दिसंबर ठीक है तो 21 सिंबर को वर्ष का सबसे छोटा दिन होता है ठीक है ओके तो जिनका भी answer option number C आया हुआ है वो इस question का विल्कुल सही answer है clear? चलिए हम रेखते हैं इस class का friends फटा फट से अगला प्रेशन आप लोग अपने class को share करते रहे है अगर आपको friends class के questions explanation अच्छी लग रहे हो हम आपसे request करेंगे बार-बार कि प्लीज आप सब लोग अपने class को share करते रहे है ओके? चलिए हम देखते हैं अगला प्रेशन अगला प्रेशन जो पवने अपनी दिशा नहीं बदलती है उन्हें क्या कहा जाता है तो इस्थाई पवने, व्यापारिक पवने, गरही पवने या इस्थानी पवने बताई ये कि जो पवने अपनी दिशा नहीं बदलती है इनको क्या कहा जाता है चलिए तो friends जो पवने अपनी दिशा नहीं बदलती है इनको क्या बोलते हैं तो इनको हम ग्रही पवने बोलते हैं जो पवने अपनी दिशा नहीं बदलती है। इनको हम ग्रही पवने कहते हैं ठीक है ऑप्सर नमबर स्थी जिनका भी आंसर आया हुआ है वो इस question के लिए बिल्कुल सही answer है क्लियर चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न है कि अगला प्रश्न दिया गया है रो डेशिया निम्लिक्षित में से किसका पुराना नाम है जैरे जिंबॉमबे शिटिजरलैंट या मलावी बताईए तो फ्रेंट्स रोडेशिया रोडिशिया किसका पुराना नाम है बताईए तो रोडिशिया जिम्बामवे का पुराना नाम है तो जिनका भी आंसर इस question के लिए option number B आ रहा है वो हमारा expression के लिए बिल्कुल सही answer हो जाएगा ठीक है रोडिशिया का नाम 1965 से 1989 तक आस्तित में था ठीक है बाद में 1980 में इसका नाम जो है बदल कर जिम्बामवे कर दिया गया था ओके पहले जिम्बामवे का पुराना नाम क्या था रोडिशिया जिनका भी आंसर ऑप्शन नमबर भी आ रहा है वो इस question के लिए बिल्कुल सही कुलास का ख्ला प्रैसा अगला प्रशन के दृवी जयोती के द्रशीमान होने का कारण क्या है मैं और अभरवी जयोती के द्रशेमान होने का करण क्या है मैं तो प्लु Ball भी फिए कि इस question का right answer हो जाएगा option number a सौर बवने धुरवी जोती के दर्शिमान होने का कारण क्या है सौर बवने जिनका भी answer option number a आ रहा है बिल्कुल सही उत्तार है उनका सौर बवने चलिए हम देखते हैं इस class का friends फटा-फट से अगला question अगला question friends की नियम लेखर में से ब्रह्भपुत्र नदी का सौरोत क्या है नि क्या है आपकी options हैं तिब्बत में कैलाश परवत इपत में मान सरोवर झील गंगोतीी गलीशियर या अंग्सी गलीशियर तो तिब्बत में प्ट्री नदी का सौरोत क्या है very sorry बताईए question में मैंने option पढ़ा दिया था तो ब्रमपुत्र नदी का श्रोत आपको बताना है फटा-फट से केमेंट करते रही है तो option number D इनका भी आ रहा है वड़कुल सही होता है आंकसी glacier जो ब्रमपुत्र नदी है तिब्बत में आंकसी glacier से निकलती है और तिब्बत से होती हुए जो नदी है यह है भारत और मांगला देश में बहती है ठीक है अगर हम बात करें ब्रमपुत्र नदी की ब्रमपुत्र नदी की लंबाई के दनी है तो 3848 किलो मीटर यह इसकी लेंथ है लंबाई है जिनका भी आंसर इस question के लिए option number D आया हुए है वो इस प्रेशने में चीतो घास छेतर अफ्रीका का उश्नकट बंधी घास छेत्र यह जगा अफ्रीका के उश्नकट मन्हटी घास छेत्र सवाना बतागे क्या शैण है अगला प्रेश है पत्जड रितु में दिन और रात कब होते हैं आपके आप्सेंस हैं 21 मार्च, 21 जून, 23 दिसंबर यह 21 दिसंबर बताइए चलिए तो फ्रेंड्स अगरम बात करें इसके आंसर की तो जिनका भी आंसर आ रहा है आप्सेंस नमबर सी 23 दिसंबर विल्कुल सही आंसर है तो पत्जड में दिन और रात कब होते हैं तो 23 दिसंबर को जह होते हैं ऐसा वर्ष में दो बार होता है ठीक है कब-कब 21 मार्च को भी होता है ऐसा ठीक है और 23 दिसंबर को भी होता है ठीक है लिगे इसमें दोनों आप्शन हमको मिलना है तो 21 मार्च और 23 दिसंबर दोनों याद रखिएगा ठीक है आप से को हिरा दीजिए दोनों आपसंस ही हो रहा है हमारे क्लियर चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन आप लोग प्लीस अपने क्लास को सपूर्ट करने के लिए क्लास को शेयर करते रहिए ठीक है च चलिए बताइए कि पैरोक्लास्टिक के बारे में इसका सत्य कथन कौन सा है आपके आपसंस है जौला मुखी से निकलने वाले पदार्थ से निर्मित चट्टाने जौला मुखी से निकलने वाली गयर नुकसान तया गैस लावा या मैगमा तो पैरोक्लास्टिक के बारे में कौन सा कथर सही है बताइए इस question का right answer हो जाएगा friends option number हमारा A जाला मुखी से निकलने वाले पदार्स से निर्मे चट्टाने जो है इनको पैरो क्लास्टिक कहते है जिनका भी answer इस question के लिए option number हमारा A आ रहा है वो इस question के लिए बिल्कुल सही answer हो जाएगा ठीक है चलिए हम देखते हैं इस class का friends फटा फट से अगला question अगला question दिया गए friends की किसी बल के कारण दो चट्टानों के आपस में टकराने को क्या कहा जाता है किसी बल के कारण दो चटानों के आपस में टकराने को क्या कहते हैं आपकी options ने घर्षण, अपरदन, सूरताब या एकाकीपन फटा-फट से बताएं कि किसी बल के कारण दो चटानों के आपस में टकराने को क्या कहा जाता है तो इसको कहते हैं घर्षण क्या बोलते हैं तो इसको घर्षण कहा जाता है क्लियर किसी बल के कारण दो चट्टानों के आपस में टकराने को घर्षण कहते हैं जिनका भी आंसर इस क्वेशन के लिए और अपसन नमबर ए आया हुआ है वो फ्रेंड्स इस क्वेशन में बिल्कुल सही उत्तर है चलिए हम देखते हैं इस ग्लास का फटा फट से अगला प्रशन निम्लिखित में से की नदी का जौर नदी मुख सबसे लंबा है आपकी आप्सें अमेजन नदी ओब नदी नील नदी या गंगा नदी बताइए चलिए इस question का right answer option number B हो जाएगा ओब नदी ठीक है तो ओब नदी कहां से निकलती है कहां की प्रमुख नदी है तो ओब नदी जो है फ्रेंड्स ये रूस के पश्चिमी साइबेरिया की प्रमुख नदी है ठीक है और विश्च्र की सातवी सबसे लंबी नदी है विश्च् चलिए जिनका भी आंसर फ्रेंड्स इस question के लिए option number हमारा भी आया हुआ है वो इस question में विल्कुल सही आंसर हो जाएगा ठीक है चलिए हम देखते हैं इस class का friends फटा फट से अगला question अगला question friends की भूकमप के केंदर का अर्थ क्या होता है तो आरंबिक विदर का इस्थान आरंबिक विदार से ठीक उपर जमीन पर इस्थित बिंदू भूकमप के चारों और का इस्थान या भूकमप से प्रभावित समस्त भागोलिक छेत्र तो भूकमप के केंदर का अर्थ क्या होता है बताइए चलिए इसell का रहाज से ठीक बिंदू हो जाएगा तो भूकम के अंद्र का बिंदू होता है इसको हम भूकम पका के अंद्र कहते हैं क्लियर इसमें जिनका भी आंसर option number B आ रहे हैं विल्कुल सही उत्तर है उनका चलिए हम रेकते हैं इस class का friends अगला question में बार पर friends एक बार ही request कर रहा हूं आपसे के class को अपने support करने के लिए प्लीज अपने class को आप लोग share करते चलिए चलिए आपका friends अगला question है कि छोब सीमा अथवा आपके options दिये गये हैं प्रतिवी की भूपरपटी पर आंतरिक सीमा छोब मंडल और समताप मंडल के बीच की सीमा करक रेखा वा मकर रेखा और भूमत रेखा की सीमा या प्रतिवी के वाय मंडल की सबसे गहरी सीमा फ्रेंड्स छोब मंडल या ट्रोपोपॉज क्या होता है बताइए चलिए इसके question कर राइट answer हो जाएगा friends option नंबर हमारा भी छोब मंडल अथवा समताप मंडल के बीच की सीमा ब्रेंड्स छोब मंडल या समताप मंडल kे बीच की सीमा होती है इसको हम ट्रोपोपॉज की सीमा होती है वो याद रखेगा जिनका भी answer इस question के लिए option number B अया हुआ है वह हमारा इस question के लिए friends बिलकुल सही answer है लियर चलिये हम देखते हैं फटा-फट से इस क्लास का अब अगला प्रेश्णु अगला प्रेश्णु फ्रेंट्स की निवलिखित में इससे असत्य कथन को चुनिए तो मक्की मूल रूप से अमेरिकी फसल है ब्राजील वियतनाम कोलंबिया और इंडोनेशिया कॉफी के प् भारत और बांगला देश पटसन के पर्मखुत पादक देश है यह शहतूत भारत में कपास की एक किसम है इनमें से कौन सा कथन हमारा असत्त है गलत कथन कौन सा है बताईए इस क्वेशन का रही टांसर ऑपसन नमबर डी हो जाएगा शहतूत भारत में कपास की एक किसम है या आपको याद रखना है क्लिए तो बारत में उतपदित होने वाली रेसम का पास का नीवा रेशम का एक प्रकार होता है इस सहतूत को मलबेरी कहता है और से लघे अगला प्रेस्टन दिया गया है धक्षिण पूरवेरी रिजमार्ग किस परवत तक जाता है तो माउंट आवरेस्टे अंसरी ओसन नहीं होगा Mount Everest दक्षिण पूर्वी जो रिजमार्ग है Mount Everest तक जाता है जिनका भी आंसर Option number A आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है Mount Everest जाता है दक्षिण पूर्वी जो रिजमार्ग है यह कहां पर स्थित है तो यह नेपाल में स्थित है ठीक है अगला प्रेशन है अंतर्राष्ट्री मक्का वा गेहूं व्रधी केंद्र किस स्थान पर इस्थित है मतलब फ्रेंड्स अंतर्राष्ट्री मक्का वा गेहूं व्रधी केंद्र किस स्थान पर इस्थित है आपके आप्सेंस है मनीला, मैक्सिसको सिटी, उसलो या पेरिस, अन्तराश्च्री मक्का वा गेहु व्रधी केंदर किस इस्थान पर इस्थित है? चलिए, इस question का रही आंसर हो जाएगा, friends, option number हमारा B, मैक्सिसको सिटी, clear? अन्तराश्च्री मक्का वा गेहु व्रधी केंदर, मैक्सिसको सिटी में इस्थित है, जिनका भी answer, option number हमारा D, R, B, वो इस question के लिए बिल्कुल सही answer हो जाएगा, ठीक है, चलिए, हम देखते हैं, इस class का friends, अगला question अगला question है कि विशुका सबसे बड़ा एक की करत हवाई अड़ा टर्मिनल किस शहर में इस्थित है, चलिए बताइए, options दिएगे हैं आपको New York, Beijing, Washington, Paris, तो विशुका सबसे बड़ा एक की करत हवाई अड़ा टर्मिनल किस शहर में इस्थित है, बताइए, चलिए, इस question का right answer option number हमारा B हो जाएगा, बीजिंग, तो विशुका सबसे बड़ा एक की करत हवाई अड़ा टर्मिनल जो है, बीजिंग में इस्थित है, जिनका भी answer option number B आरा इस question के लिए, वो इस question का बिलकुल सही answer है, ठीक है, चलिए, हम देखते हैं इस class का friends, लासरमन, ठीक ना तो लासरमन, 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 हिल्स, किस इस्थान पर इस्थित है, तो लासरमन, हिल्स, जो है, ये friends वता है, किस इस्थान पर इस्थित है, आपकी options है, योरोप, चंदरमा, अंटार्टिका, या उस्ट्रिलिया, इस question का right answer option number C हो जाएगा Antarctica यह तो लासरमन जो hills हैं यह अन्टार्टिका में स्थित हैं इनका भी answer इस question के लिए option number C आ रहा है very good चलिए हम देखते हैं इस class का friends फटाफट से अगला question अगला question friends की निम्लिखित में से कौन सा सागर चारों और से भूमी से घिरा हुआ है मताई इन में से कौन सा सागर चारों और से भूमी से घिरा हुआ है आपके options है तिमोर सागर, हरफुरा सागर, ग्रीन लैंड सागर या अराल सागर मताईए किन में से कौन सा सागर चारों और से भूमी से घिरा हुआ है चलिए इस question का right answer हो जाएगा option number D अराल सागर ठीक है जो अराल सागर है ये कजाकरस्थान और उजबेकिस्थान के बीच में स्थित है और ये सागर जो है आरसट हजार वर किलोमेटर के छेतर में फैला हुआ है clear तो इस question में friends जिनका भी answer option number हमारा अड़ी आया हुआ है वो इस question के लिए बिल्कुल तही उत्तर है चलिए तो dear friends हम देखते हैं इस class का फटा फट से अगला question अगला question friends की बलेडो मरुस्तल किस महादूप में इस्तित है चलिए बताइए आपके options आफ्रीका नेक्स्ट आप्शन योरोब ऑस्ट्रेलिया या उत्तरी अमेरिका तो बलेडो मरुस्तल मतई friends की बलेडो मरुस्तल किस महादूप में स्थित हैं इस question कर रहेट answer option number B हो जाएगा Europe clear तो बलेडो मरुस्थल यूरोप में है जिनका भी answer इस question के लिए option number B आ रहा है वो इस question के लिए बिलकुल सही answer है भी इस question के लिए बिल्कूल सही answer ए यूरोप के भी Poland में है वो इस question के लिए विल्कुल सा ही answer है चलिए है अगला question दिया गया है friends की death valley या मौत की घाटी निम्रिखित में से किस मरुस्थल में इस्थित है देखते हैं friends कौन सबसे पहले इसका answer करता है तो death valley या मौत की घाटी किस मरुस्थल में इस्थित है मोजावे मरुस्थल, कोलोराडो मरुस्थल, आमगोर्शा मरुस्थल या तकला मकान मरुस्थल इस question का right answer हो जाएगा हमारा option number A मोजावे मरुस्थल तो death valley या मौत की घाटी जो मरुस्थल है ये मोजावे मरुस्थल में इस्थित है एक लाख 24,000 वर किलोमेटर में फैला हुआ है ये अमेरिका के कैलिफोर्णिया में है चलिए देखते हैं इस class का अगला प्रश्ण अगला प्रश्ण के निम्रिखित में से कौन आयस्क नहीं है बताइए आपके options है चालको पायराइट सफेल राइट सिना बार ये एंडे साइट बताइए इन में से कौन सा आयस्क नहीं है चलिए इस question का राइट आंसर हो जाएगा option number हमारा D एंडे साइट तो एंडे साइट जो है ये हमारा आयस्क नहीं है option number D हमारा इस question के लिए बिल्कुल सही answer हो जाएगा एंडे साइट ये आयश्क नहीं है option D is the right answer of this question clear? चलिए हम देखते हैं इस class का friends फटा फट से अगला question अगला question के निमलेखित में से गलत जोडे को चुनी है तो बेनिन, पूर्तो नोवो बुल्गारिया, सोफिया, कोलंबिया, बोगोटा, कोस्टा रिका, कार्तागो तो इन में से कौन सा हमारा गलत जोड़ा है बताइए इस question कराईट answer option number D हो जाएगा कोस्टा रिका, कार्तागो ठीक है? ये हमारा जो है जोड़ा गलत है जो कोश्टा रिका है ये कारतागो जोड़ा गलत है तो कोश्टा रिका की राजधानी इसमें राजधानी दिया गहाई से बेनिन की पोर्टो नो राजधानी है बुल्गारिया की राजधानी सोफिया है कोलंबिया की राजधानी बोगोटा है इसी प्रकार से कोश्टा रिका में से कौन सा जल्ड मरूमद है अमेरिका को रूस से अलग करता है तो फ्रेम जल्ड मरूमद है मैक्योलियोर जल्ड मरूमद है सिमी, योस्त्रोस्टडी रीड या बेरिंग जल्ड मरूमद है तो कौन सा जल्ड मरूमद है अमेरिका को रूस से अलग करता है बताईए चलिए option number D तो friends जिनका भी आंसर इस question के लिए option number D आ रहा है बिल्कुल सही answer है जो bearing जल्ड मरूमद है ये अमेरिका को रूस से अलग करता है अगर हम बात करें bearing जल्ड मरूमद की तो ये कहां पर इस्थित है किसको अलग करता है तो अमेरिका और रूस को अलग करता है तो जिनका भी आंसर इस question के लिए option number D आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका चलिए हम देखते हैं इस class का friends फटाफट से अगला प्रश्न अगला प्रश्न ये रूस और डेन्मार्ग तो आर्कटिक सागर में इस्थित जो बेरिंट सागर है इसको लेकर किन दो देशों में विवाद है बताईए इस question का right answer हो जाएगा option number A रूस और नार्वे ठीक है तो आर्कटिक सागर में इस्थित जो बेरिंट सागर है इसको लेकर किन दो देशों में विवाद है तो ये रूस और नार्वे में में विवाद है जिनका भी answer option number A रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका ठीक है चलिए हम देखते हैं इस class का friends फटा-फट से अगला प्रश्ण अगला प्रश्ण है बसंत और नीप जवार में कितना समय अंतराल होता है चलिए friends कमेंन करें फटा-फट से बसंत और नीप जवार में कितना समय अंतराल होता है आपके options है 7 दिन, 15 दिन, 20 दिन या 30 दिन बताइए इस question का right answer हो जाएगा friends option number हमारा A 7 दिन, clear? तो बसंत और नीप जवार में 7 दिन का अंतर होता है clear? जिनका भी answer इस question के लिए option number A आ रहा है वो इस question के लिए बिलकुल सही answer हो जाएगा बसंत और नीप जवार में कितना अंतराल होता है? 7 दिन का अंतराल होता है ओके चलिए तो अगर आपने चुना है option number A तो यह बिल्कुल सही answer है आपके लिए ठीक है चलिए dear friends हम देखते हैं इस class का अगला question अगला question दिया गया है कि निमलिखित में से कौन से टीले सबसे दुरलब होते हैं तो कौन से सबसे दुरलब होते हैं आपकी options फिले और के सिंतारा नुमाटील या गुंब10 नुमाटी उन रंदीली सबसे दुरलब टीले कौन से उस इसको आसानी से पाया ना इस question का right answer option number D हो जाएगा गुंबद नुमा टीले तो गुंबद नुमा जो गोलाकार टीले होते हैं जो कि सबसे दुरलब होते हैं जिनका भी आंसर option number DR है बिल्कुल सही उत्तर है उनका ठीक है चलिए इसके लाव टीलों का जो निम्निकरण है यह मरुस्तरी छेत्रों में होत है clear चलिए हम देखते हैं सड्सका फटा फट शे अग्ला क्वैस्टे अगला क्वेस्टियों के पाइस बंदरगाह निम्रिखित में से किस स्थान पर इस्थित है तो जाफना सियोल कलकत्ता चिन्नाई बताईए फ्रेंड्स की के एस बंदरगाह किस स्थान पर इस्थित बत केकेस बंदर का जाफना नामा की स्थान पर इस्थित है क्लियर इसके अलावा option number a जिनका भी अंसरा रहा है बिल्कुल सही उत्तार है उनका चलिए हम देखते हैं इस class का friends फटाफट से अगला question अगला प्रशन निम्लिखित में से कौन सा द्वीप ब्रुनुई, इंडोनेशिया और मलेशिया में बटा हुआ है तो कौन सा द्वीप ब्रुनुई, इंडोनेशिया और मलेशिया में बटा हुआ है आपके options हैं सोबातिक द्वीप, बार्नुवो द्वीप, मदुरा इन में बटा हुआ है कमेंट करें फटा फट से चलिए इस question का रही टांसर हो जाएगा friends option नमबर बी ए से बातिक दुई एक सेकेंड इंडोनेशिया बुरुनोई इंडोनेशिया और मलेशिया में कौन सा बटा हुआ है option नमबर ए नहीं बलकि D सही हो जाएगा सिबेरुद दुईप कौन सा है friends जो सिबेरुद दुईप है इसके अलगा अगर हम बात करें बोर्णियों दुईप की अगर हम बात करें बोर्णियों दुईप की तो यह लगभग 7,43,330 वर किलोमेटर में फैला हुआ है और इशिया का सबसे बड़ा वविश्यो का सबसे तीनि विश्यो का तीसरा सबसे बड़ा दुईप है तो ऐसे में जिनका भी answer option number D आ रहा है वो इस question के लिए friends बिल्कुल सही answer है चलिए हम देखते हैं इस class का friends फटा फट से अगला question आप लोग please friends अपने class को share कर दीजे आज यस ज्यादा class आपकी हो चुकी है तो please आप सब लोग अपने class को friends share कर दीजे चलिए अगला question लिए डक्षिन देशीया में एक मात्र सक्री जॉला मुझी किस देश में स्थित है कि क्षिठ है भारत श्री लंका मालड आ 설ाँ माल्दिव और मॉरिसस तो इक मात्र सक्री जॉला मुझी किस देश में स्थित ठीक है भारत के अंडमान दूइप समूह में है ठीक है इसके लग किस दूइप में तो बेरिन दूइप में अंडमान दूइप समूह के बेरिन दूइप में भारत का एक मात शक्री जला मुखी है जिनका भी आंसर इस question में friends option number 8 आया हुआ है वो इस question का बिल्कुल सही उत्तर ह ठीक है चलिए हम देखते हैं इस class का अगला question कि अगला question कि निमलिखित मेंसे किन पौधों में ट्री रिंग सरवाधिक दृष्यमान होते हैं आपके options हैं धृभी पौधे उश्णिकट बन्धी पौधे उपोफोश्णिकट बन्धी पौधे या सम्सीतोश्ण पौधे तो कौन से पौधों में ट्री रिंग ठीक हना friends त इस क्वेस्टिन का राइट अंसर हो जाएगा फ्रेंट्स ऑप्सन नमबर डी समसीतोष्ण पौध है ठीक है समसीतोष्ण पौधों में ट्री रिंग सबसे अधिक दर्शिमान होते हैं ओके चलिए जिनका भी अंसर ऑप्सन डी आ रहा है बिल्कुल सही उत्तार है उनका चली हम देखते हैं फटा-फट से इस क्लास का अगला क्वेस्टिन अगला प्रस्टिन है निम्रिखित देशों पर विचार कीजिए सूडान, चाड़, इथोपिया बताई तो यह अपिसमने तीन देशों के नाम दिये गए हुए उनकौन से सूडान, चाड़ और इथोपिया आ केवाल एक और दू, केवाल एक और तीन यह अप्रोक्त में से कोई नहीं, बताईए देखिए, इस question का right answer तो option number D होगा, friends, किसी की सीमा इन में से मिसर से नहीं लगती है, मिसर से कौन से देशों की सीमा लगती है, देखिए, अगर हम बात करें, मिसर की उत्तरी सीमा भूमद सागर से लगती है, पहली बात रखिए कि सबसे important question ही हो जाएगा, कि मिसर की उत्तरी सीमा किस से लगती है, तो भूमद सागर से लगती है, पूरवी सीमा इसराइल से लगती है, ठीक है, इसके लगए मिसर के पूर में कहा है, लाल सागर भी इस्थित है, ओके, याद रखिएगा, ठीक है, वहीं अगर हम बात करें, सूडान की, जो सूडान है, मिसर के दक्षि वर लीबिया के पश्चिम में इस्थित है clear तो इसमें मारा option number D से ही हो जाएगा चलिए देखते हैं अगला प्रशन अगला बहुत आसान प्रशन है विश्चु का सबसे शुष की स्थान कौन सा है विश्चु का शुष की स्थान कौन सा है आपके option nämäका मोजावय मुरुस्थल यह यो तैवर नास मुरुस्थल विश्चु का सबसे शुष की स्थान कौन सा है बताए इस question कराई आपर है एंसर हो जाएगा और option number B अटाकामा तो बिश्यक का सबसे शुषकिस्थान कौन से है तो अटाकामा और उस्थाल है यह कहां पर है तो यह दक्षिन अमेरिका के चिली देश में इस्थेत है क्लियर कितना है छेतफ़ल इसका तो एक लाख पांच हजार वर किलोमेटर में फैला हुआ है हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रशन है कि समसी तोष्ण घास के छेतरों को क्या कहते है अब बताईए इनमें से कौन से कथन सही है एक और दो एक और तीन दो और तीन यह फिर एक दो और तीन चलिए तो अगर हम बात करें इसको एंसर की इनका भी आंसर और ऑप्सन नमबर यह आ रहा है एक और दो ठीक है समसी तोष्ण खास शेतरों को मध्यश्य में इस टेपी के नाम से जानते हैं और दक्षिन अमेरिका में इनको वेल्ड कहते हैं क्लियर तो इस क्वेस्टिन का राइट आंसर ऑप्सन नमबर हमारा यह हो जाएगा क्लियर चलिए हम देखते हैं इस क्लास का फ्रेंट्स फटा फट से अगला क्वेस्टिन अगला प्रश्ण की वन कटान के परिणाम क्या होते हैं बहुत आसं प्रश्ण है चलिए बतायए तो वन कटने का जो रिजल्ट होता है एक क्यों आप्सन से म्रदा परदन में व्रधी, भूमिगत जल का भंडारण, अकास्मिक बाढ़, आपको बताने कौन कौन से कारण होते हैं, आप्सन से केवल एक, नेक्स्ट आप्सन एक और दो, एक और तीन, एक दो और तीन, बताइए, चलिए, इस क्वेस्टिन का रही टांस अंसर आ रहा है, वो हमारा इस क्वेस्टिन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है, चलिए, हम देखते हैं, इस क्लास का फ्रेंट्स फटा-फट से अगला क्वेस्टिन, अगला प्रेस्टिन, गुवानो नामक प्राकरतिक और वरक किस छेतर में पाया जाता है, चलिए होता ये, गुवानो नामक प्राकरतिक और वरक है किस छेतर में पाया जाता है, आपके आप्सन्स हैं, तीरा देल फियोगो, नेक्स्ट आप्सन अटा कमार उस्थल, ब्राजील का मीनास गोरियस, ये पेरू का तट ये छेतर, तो गुवानो नामक जो प्राकरतिक औ पाया जाता है, बताइए, चलिए, तो इस question का right answer हो जाएगा, friends, option number हमारा D, पेरू का तट ये छेतर, जिनका भी answer option number D, वो friends, हमारा इस question के लिए विलकुल सही answer हो जाएगा, तो गुवानो नामक जो प्राकरतिक और रख है, पेरू के तट ये छेतर में पाया जाता है, clear, ज इस question के लिए बिलकुल सही answer हो जाएगा, इसके लाग गुवानो नामक और रख में, नाइट्रेट की मात्र जो सबस्ते ज्यादा होती है, जो कि भूम के लिए सबसे अधिक और वरक होती है, उपजाओ होती है, option number D, हमारा इस question के लिए, friends, बिलकुल बिलकुल सही उतर है, चलिए, हम देखते है इस class का नगला प्रश्न, है कि जिबराल्टर ज़तरा मरूमत की दो च्षित देशों को अलन करता है, आप संथे पौड़ा और मोरकू,альная जचाशन या अलज्यीृट्ड ऑर पौर्तज़न पॉर्टगाल नदीध liberal치는 नदीधिट बिलकौ निवरा吃ाएव आपके सामने है इस question का right answer क्या होगा comment करें फटा-फट्स है तो फ्रेंट्स आप अपने question का जो answer अपने homework में देंगे ठीक है फ्रेंट्स इस question का answer आपको अपने homework में देना होगा कि इसका right answer क्या होगा clear चली friends हम देखते हैं आपके लिए फटा-फट से इस class का अगला प्रशन और अगला प्रेंट्स की 99 इस नामग जल्मग जौला मुखी कटक किस महाशागर में इस्थे थे थे अच्छा question 99 इस नामग जल्मग जौला मुखी किस महाशागर में इस्थे थे थे अब क्यों इस्थे आइसके question का राइट अंसर हो जाएगा friends option नामबर हमारा सी हिंद महासागर ठीक है इसके लबाई कितनी है इसकी लंबाई है लगभग 5000 किलोमेटर और यह बंगल की खाड़ी से सुरू होकर ठीक है डक्षिड की और तक जाता है कि जिनका भी आंसर ऑप्सन नमबर सी आ रहे हैं बिल्कुल सही होतार है उनका चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेस्चन अगला प्रशन निम लिखित में से किस देश में कौफी के पौधे की उत्रपत्ती हुई थी तो वियत नाम ब्राजील पेरू इथोपिया तो किस देश में कौफी के पौधे की उत्रपत्ती हुई थी बताईए इस क्वेशन का रहे हैं सर ऑप्सन नमबर डी हो चाएगा इथ इथोपिया में काफ जो है कॉफी के पौथी की उत्ति हुई थी लगभग दसभी सदी में हुई थी इसकी अलवा इथोपिया की जो ओरों में जन जाती है इसने सबसे पहले कॉफी के प्रभाव को अनुभो किया था तो ऐसे में जिनका भी आंसर वे इस क्वेश्टन के लिए सब्सक्राइब के लिए इस क्वेश्टन के लिए बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा ठीक है चलिए हम देखते हैं इस क्लास का फ्रेंट्स फटा-फट से अगला क्वेश्टन अगला प्रशन ऐल नीमो श्ब्द किस भाषा से लिया गया है अरभी फ्रेंच इस्पैनिश पुर्तगाली ऐल नीमो ऐल नीमो श्ब्द किस भाषा से लिया गया है वताईए इस question का right answer option number C जिनका भी आ रहा है answer बिल्कुल सही उत्तर है उनका तो El Nino शबल जो ही Spanish भासा से लिया गया है ठीक है इसके लिए El Nino प्रशान महासागर में उत्पन होने वाली एक जल्द हा रहा है ठीक है अब इसके लिए El Nino कार्थ क्या होता है El Nino कार्थ होता है छोटा जिनका भी आंसर इस question के लिए option number C आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका ठीक है चलिए हम देखते हैं इस class का friends फटा-फट से अगला प्रश्न अगला प्रश्न है विश्य में कपास उत्पादन करने वाले सबसे बड़े छेत्र किस तेश में इस्थित है चीन भारत अमेरिका पाकिस्तान कमेंट करें चलिए इस question का right answer option number हमारा C हो जाएगा अमेरिका ठीक है तो विश्य में का पास उत्पादन करने वाला सबसे बड़ा छेत्र कौन से किस देश में है तो यह अमेरिका देश में है option C हमारा इस question के लिए बिल्कुल सही answer हो जाएगा चलिए अगला प्रशन मेना M E N A छेत्र का मुख्य उद्यूग क्या है M E N A छेत्र का मुख्य उद्यूग बताइए आपकी options है वी निर्माड पेट्रोलियम खदानी वा खनिज यह परेटन कमेंट करने चलिए अगर हम बात करें इस question के right answer की तो जिनका भी answer इस question में option number B आ रहा है पेट्रोलियम बिल्कुल सही answer है clear जिनका भी answer इस question में option number B आ रहा है बिल्कुल सही उत्तार है उनका ठीक है चलिए देखते है इस class का friends हम फटा-फट से अगला question आप सब लोग friends अपने please class को share कर द अगला question Britain और अर्जंटीना के बीच निम्रिखित में से किस दूइब को लेकर के विवाद है बताए ब्रेटेन और अर्जंटीना के बीच किस देश को लेकर के विवाद है options हैं आपके Queensland, Seychelles, Abruka या Falkland comment करें फटा-फट से चलिए तो friends अगर हम बात करें इस question के right answer की तो जिनका भी answer option number D आ रहा है Falkland बिल्कुल सही answer है ठीक है चलिए option number D जिनका भी answer आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका चलिए देखते हैं इस class का अगला question अगला question यदि X और Y को भूमत रेखा पर 18,520 किलोमेटर की दूरी पर रखा जाए ध्यान से पढ़िएगा यदि X और Y को भूमत रेखा पर 18,520 किलोमेटर की दूरी पर रखा जाए तो उनकी बीच कितने देशांतर का अंतर होगा आपके options हैं 100 डिगरी, 120 डिगरी, 166 डिगरी ये 180 डिगरी करें चलिए तो अगर हम बात करें इस क्वेशन के आंसर की ठीक है तो फ्रेंट्स इसमें कितना अंतर होगा तो फ्रेंट्स ये आपको याद रखना है लगभग 166 डिगरी का अंतर होगा चलिए अगला प्रेंट्रीब को लेकर किन दो देशों की बीच विवाद है बताइए तो अभी डिसकस किया गयता है अरजेंटीना और ब्रेटीन के मध्य विवाद है ओके अभी डिसकस भी किया गयता है इस क्वेशन को तो option number D हमारा इस प्रेशन के लिए बिलकुल सही आं अच्छा प्रश्न है बताइए अगला प्रशन आपके समने पैरासेल दूइप को लेकर किन दो देशों के बीच विवाद है बहुत अच्छा प्रश्न है बताइए फटा-फट से आंसर कमेंड करिया और options आपके सामने है तो पैरासेल दूइप वाइस प्रेटली दूइप को लेकर के जो है चीन, ताइवाण और वियतनाम इन तीनों के मध्य विवाद चला है option number D हमारा इस प्रेशन के लिए बिल्कुल सही अंसर हो जाएगा चीन, ताइवाण और वियतनाम चलिए अगला प्रेशन निमलेखित कथनों पर विचार कीजिए options आपके, ओक्सबो जील का विसरब टूटा हुआ हिस्सा होता है नदी के योवास्था की विशिश्चता बाढ़ युक्त मैदान होते हैं दो options आपके सामने हैं, अब इनमें से कौन सा कथन सही है बताइए किवल पहला कथन सही है कि ओक्सबो जील का विसरब टूटा हुआ हिस्सा होता है तो यह option नमबर A हमारा सही हो जाएगा, किवल पहला कथन इसमें हमारा सत्य है, चलिए तो चलिए फ्रेंट्स आज की जो क्लास है, इसमें हमारे इतने questions है, तो आज की इस क्लास में इतना ही, हम आशर करेंगे जो क्लास के questions है, आप सबको काफी अच्छी लगी होगी, वर्ल्ड जियोग्राफी से संबधने questions को हमने इस class में आपके डिसकस किया हुआ है, ठीक है अभी लोगों ने फ्रेंट्स क्लास को शेर नहीं किया है, क्लास को शेर कर दीजे, चलिए तो मैं आपका फ्रेंड शीवम कुमार, मिलता हूँ फ्रेंट्स आप से आपकी निक्ष लास में, तब तक के लिए आप सब लोग अपना ख्याल लखिए, सेफ रहिए, पढ़ाई क होते रहिए, टेक केर फ्रेंड्स, बाबाई